गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे Anomalous Secondary growth। अब तक हमने इस यूनिट में सेकेंडरी ग्रोथ का काफ़ी कुछ पढ़ चुके हैं, हम वुड्स के बारे में, टाइप्स ऑफ वुड्स के बारे में और पेरिडर्म के बारे में। आज हम पढ़ेंगे Anomalous Secondary growth के बारे में। Anomalous Secondary growth से तात्पर्य यह है कि एक तो ग्रोथ आपने पढ़ी normal type of growth, normal type of secondary growth जो कि डाइकॉट प्लांट्स में देखी जाती है। एनामलस से मतलब है abnormal type of secondary growth कैसी होती है। तो सबसे पहले देखते हैं कौन-कौन से कारण हैं जिसके कारण की एबनॉर्मल सेकेंडरी ग्रोथ होती है। तो रीजंस उसके पीछे हैं। पहला रीज़न है unusual position of vascular cambium. Vascular cambium जो आपको पता है ग्रोथ के लिए, सेकेंडरी ग्रोथ के लिए रिस्पॉन्सिबल है, वह अगर किसी जाइलम फ्लोएम के बीच में ना पाया जाकर कहीं और पाया जाता है तो वह भी एक कारण हो सकता है। दूसरा है unusual activity of vascular cambium, की जो वस्कुलर कैम्बियम है उसकी एक्टिविटी नॉर्मल ना हो, नॉर्मल जो एक्टिविटी है उसके, उससे कुछ अलग हो, तो भी वह Anomalous Secondary growth कर सकता है। तीसरा absence of cambium, so its replacement by other accessory cambium and its activity. अगर कैम्बियम मान लीजिए नॉर्मल प्रेजेंट ही नहीं हो, या अगर प्रेजेंट हो तो भी उसका रिप्लेसमेंट हो जाए किसी और कैम्बियम से जिसे कि हम एसेसरी कैम्बियम कहते हैं, और फिर उसकी एक्टिविटी हो। चौथा फॉर्मेशन ऑफ इंक्लूडेड और इंटरजाइलरी फ्लोएम। चौथा है कि जाइलम के अंदर ही फ्लोएम का पाया जाना, तो उसे हम इंक्लूडेड फ्लोएम कहते हैं या इंटरजाइलरी फ्लोएम कहते हैं। ऐसा हो तो भी एबनॉर्मल सेकेंडरी ग्रोथ होती है वो। पांचवा डेवलपमेंट ऑफ इंटरजाइलरी कॉर्क, कि जाइलम के अंदर कॉर्क के सेल्स का पाया जाना। तो इस तरीके से ये पांच कारण हो सकते हैं जिसके कारण की सेकेंडरी ग्रोथ एबनॉर्मल हो सकती है। तो सबसे पहले फर्स्ट जो है unusual position of vascular cambium, उसे देखते हैं कि उसके द्वारा किस प्रकार से एबनॉर्मल सेकेंडरी ग्रोथ दिखती है। इस, ये जो कैम्बियम है ये ज़्यादातर कॉमनली जो है आपका क्लाइंबर प्लांट्स जो होते हैं उनमें पाया जाता है। जैसे सरजानिया एक प्लांट है, उसका उदाहरण भी मैंने आपको दिया है। एक पाउलिनिया है, उस और भी कई एग्जाम्पल हो सकते हैं, लेकिन एक उदाहरण दे के आपको समझा रही हूँ मैं कि किस प्रकार से यह इनकी, अ, वस्कुलर कैम्बियम की पोजीशन अलग-अलग हो सकती है। पहली बात तो वस्कुलर कैम्बियम यहाँ पर आपको पता है कि वस्कुलर बंडल्स के बीच में पाई जाती है, जाइलम और फ्लोएम के बीच में पाई जाती है नॉर्मल कंडीशन में। लेकिन यहाँ पर जो कैम्बियम है ये स्ट्रिप्स में अलग-अलग जगह पे पाई जाती है इस प्लांट में।
और जैसे ही सेकेंडरी ग्रोथ शुरू होती है, कायदे से तो जो नॉर्मल सेकेंडरी ग्रोथ होती है उसमें आप देखते हैं कैम्बियम जो है फेसिकुलर कैम्बियम कहती है, कहते हैं उसको हम, जो वस्कुलर बंडल में होता है, वो fascicular cambium interfascicular cambium के साथ में रिंग बना लेता है और रिंग बनाने से वो कैम्बियम जो है अंदर की तरफ में जाइलम बनाता है और बाहर की तरफ में फ्लोएम बनाता है। यह तो है नॉर्मल कंडीशन, लेकिन यहाँ पर ये कंडीशन ना होके कैम्बियल स्ट्रिप्स फॉर्म होती है और हर एक सेपरेट कैम्बियल स्ट्रिप जो है अपनी एक रिंग बनाती है और हर एक कैम्बियम स्ट्रिप जो जिससे कि रिंग बनी है वह अंदर सेकेंडरी जाइलम काटती है और बाहर सेकेंडरी फ्लोएम काटती है। लेकिन इससे होता क्या है कि जब आपका सेकेंडरी ग्रोथ हो भी जाता है तब भी आपको बंडल्स ही दिखाई देते हैं, आपको एक रिंग फॉर्म में सेकेंडरी जाइलम फ्लोएम नहीं दिखाई देता, क्योंकि स्ट्रिप्स होती हैं और स्ट्रिप्स अपना अपना रिंग बनाती हैं। और जब स्टेम जो है और पुराना हो जाता है, जब उसमें कॉर्क वगैरह भी बनता है तो पेरिडर्म फॉर्म होता है, तब आप देखेंगे कि हर एक जो वस्कुलर बंडल, हर एक जो स्ट्रैंड है उसके अंदर अलग-अलग अपना अपना पेरिडर्म बन चुका है और वह एक दूसरे से सटे हुए से आपको दिखाई देते हैं। अब आप अगर चित्र देखते हैं आपको और अच्छा समझ में आएगा। देखिए, जैसे देखिए ये चित्र जो है इसके अंदर आपको ये पेरिडर्म ही दिखाई है, ये बाहर जो है ये पेरिडर्म है और ये, ये जैसे आपको लग रहा है कि एक बंडल है यहाँ पर, ये देखिए, ये दूसरा बंडल है, ये तीसरा बंडल है बीच में, ये चौथा, तो हर एक बंडल जो है इसकी अपनी एक कैम्बियल स्ट्रिप फॉर्म हो गई और हर एक कैम्बियल स्ट्रिप ने एक रिंग फॉर्म करी। और देखिए ये जो पोर्शन है ये पूरा this is xylem, ये वाला पोर्शन जाइलम है और अपना सेकेंडरी जाइलम, और बाहर ये जो ग्रेइश सी लाइट कलर की रिंग है ये फ्लोएम अपनी इसने बना ली है। जबकि आम तौर पर अगर नॉर्मल सेकेंडरी ग्रोथ होता तो सारे कैम्बियम मिल के जो भी वस्कुलर बंडल के अंदर कैम्बियम है सारा मिला के एक रिंग फॉर्म होती और एक ही सेकेंडरी जाइलम, एक ही रिंग में सेकेंडरी जाइलम अंदर की तरफ और सेकेंडरी फ्लोएम बाहर की तरफ फॉर्म होता। तो ये एक तरीके से unusual position of vascular vascular cambium, cambium है, जिसके कारण कि इस प्रकार की सेकेंडरी ग्रोथ आपको देखने को मिल रही है। अब आते हैं दूसरा प्रकार जो था unusual activity of vascular cambium, कि कैसे अनयूजुअल एक्टिविटी होती है उसकी जिसके कारण कि हमको डिफरेंस, नॉर्मल से डिफरेंट कोई एक्टिविटी दिखाई देती है। अनयूजुअल जैसे आप कुकरबिटा स्टेम अगर आप देखते हो तो वहाँ आप देखोगे formation of unusual large amount of secondary vascular tissue only in the region of vascular bundles, कि सेकेंडरी टिश्यू जो है, मतलब सेकेंडरी ग्रोथ जो दिखाई दे रही है, कुछ ही रीजंस में दिखाई दे रही है। और वो रीज़न कौन से हैं? वस्कुलर बंडल वाला रीज़न है। जैसे कि अगर कुकरबिटा स्टेम देखा जाए तो आप देखेंगे उसके अंदर कि पाँच बड़े बंडल हैं और पाँच उसमें छोटे बंडल हैं। ये देखिए आप, अगर ये डायग्राम है कुकरबिटा स्टेम का, इसमें आप देखेंगे आपको पाँच बड़े बंडल दिखाई दे रहे हैं अंदर की तरफ। ये देखिए पाँच बड़े बंडल और ये बाहर की तरफ उनके बीच बीच में आपको छोटे वस्कुलर बंडल्स जो हैं वह दिखाई दे रहे हैं। और पूरा सर्कुलर फॉर्म में नहीं होता इसका शेप, ये जिगजैग, जिगजैग तो नहीं आपको कहना चाहिए, रिजेज एंड ग्रूव के फॉर्म में होता है। ये आपको ग्रूव दिखाई दे रहा है यहाँ पे, ये आपको रिज दिखाई दे रहा है। तो इस तरीके से रिजेस एंड ग्रूव्स आपको दिखाई देते हैं और पांच बड़े बंडल अंदर की तरफ और पांच छोटे बंडल बाहर की तरफ, इस तरीके का अरेंजमेंट आपको दिखता है। बंडल जो है यहाँ पर बाइकोलेटरल है, आप देख सकते हैं। बाइकोलेटरल से मतलब है, देखिए अगर कोई भी बंडल आप देखते हैं तो इसके अंदर जैसे बीच में ये जाइलम है, ये भी फ्लोएम है और ये भी फ्लोएम है। तो it means the bundle is bicollateral. अगर हम बनाते हैं तो ऐसा बंडल आपने बनाया, यहाँ पे भी इसमें कैम्बियम होगा, यहाँ कैम्बियम होगा, ये आपका जाइलम होगा, this is xylem, ये आपका जाइलम है, this is phloem, ये फ्लोएम है और ये भी फ्लोएम है। तो कहने का मतलब ये है कि बीच में जाइलम है और दोनों साइड में किनारों पर आपको फ्लोएम दिखाई देता है। अब कैम्बियम जो है develops in the outer ring of vascular bundle. आपने देखा इसमें दो रिंग थी वस्कुलर बंडल्स की, दो रिंग आपको दिखाई दे रही है, एक अंदर वस्कुलर बंडल है एक बाहर। लेकिन जो कैम्बियम की रिंग फॉर्म होती है वह आपको आउटर वस्कुलर बंडल्स के अंदर दिखाई देती है और यह आउटर वस्कुलर बंडल में कैम्बियम रिंग क्या करती है, अंदर सेकेंडरी जाइलम बनाती है और बाहर सेकेंडरी फ्लोएम बनाती है। लेकिन उससे क्या होता है कि सिर्फ थोड़ा सा वस्कुलर बंडल्स के साइज़ में इंक्रीज़ होता है। क्यों ऐसा होता है? क्योंकि हमने शुरू में ही आपको कहा था, जो फर्स्ट पॉइंट था कि सेकेंडरी ग्रोथ कुछ ही रीजंस में दिखाई देती है और वो रीज़न है वस्कुलर बंडल। तो बाकी जगह पे कोई सेकेंडरी ग्रोथ नहीं दिखाई दे रही, कोई सेकेंडरी ग्रोथ और कहीं नहीं हो रही, सिर्फ बंडल्स में ही सेकेंडरी ग्रोथ हो रही है। तो ऐसा अगर होगा तो ये अनयूजुअल एक्टिविटी है, क्योंकि जब कैम्बियम रिंग फॉर्म होती है तो पूरी पूरी रिंग जो है अंदर जाइलम बनाती है और बाहर फ्लोएम बनाती है, वो उसका रेगुलर पैटर्न है। तो अगर उससे हटके कोई चीज़ हो रही है it means it is abnormal. तो कुकरबिटा स्टेम के अंदर भी सिर्फ वस्कुलर बंडल्स में, और वो भी बाहर वाले जो छोटे बंडल्स हैं उन्हीं के अंदर सेकेंडरी ग्रोथ पाई जाती है।
ये देखिए, आपने देख ही लिया कि पांच बंडल्स हैं, पांच बंडल आपको अंदर दिख रहे हैं, पांच बंडल आपको बाहर दिख रहे हैं। तो जब कैम्बियल रिंग फॉर्म होगी तो इन बंडल्स में होगी, ये वाले जो छोटे वाले बंडल्स हैं, और ग्रोथ जो होगी वो भी सिर्फ इसी इन्हीं रीजन्स में होगी। तो अगर इन्हीं रीजन्स में ग्रोथ होगी तो सिर्फ अनयूजुअल टाइप ऑफ एक्टिविटी आप देख सकते हो कैम्बियम की। अब देखते हैं कुछ और स्टेम जिनके अंदर की कुछ और एबनॉर्मेलिटी होती है, पूरा तरीके से कैम्बियम सब तरफ सेकेंडरी ग्रोथ नहीं करती है, तो कैसे होता है। Formation of wide medullary rays. Medullary rays आपको बताया था जाइलम और फ्लोएम के जो वस्कुलर बंडल्स हैं, वस्कुलर बंडल्स के बीच बीच में जो है वह आपको पैरेन्काइमेटस रेज दिखाई देती हैं, जिनको कि मेडुलरी रेज कहते हैं। तो वाइड मेडुलरी रेज कैसे होंगी कि normal ring of cambium is formed. Normal ring तो बनती है, but interfascicular cambium forms parenchyma only and forms wide medullary rays, जैसे कि एरिस्टोलोकिया स्टेम के अंदर होता है। <clears throat> ये देखिए एरिस्टोलोकिया स्टेम में क्या है कि वस्कुलर बंडल, जब हम नॉर्मल प्राइमरी स्ट्रक्चर देखते हैं तो सिर्फ वस्कुलर बंडल्स हमको दिखाई देते हैं। नॉर्मल स्ट्रक्चर अगर आप देखते हो प्राइमरी स्ट्रक्चर तो कैसे दिखता है आपको? अगर मान लीजिए ये टी एस है तो आपको बंडल जो है कैसे, मैं बहुत रफ डायग्राम बना रही हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा अच्छे से बनता नहीं है इसमें। ये देखिए आपको इस तरीके से बंडल्स दिखाई देते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद आपका इसमें रिंग फॉर्म हो जाती है, ऐसे कैम्बियम की रिंग फॉर्म हो जाती है, फेसिकुलर एंड इंटरफेसिकुलर कैम्बियम से। अब ये जो रिंग फॉर्म हुई है ये सभी जगह क्या काटेगी, अंदर की तरफ आपका जाइलम बनाएगी और बाहर की तरफ फ्लोएम बनाएगी। लेकिन इस स्ट्रक्चर को अगर आप देखते हैं तो आप देखिए जहाँ वस्कुलर बंडल है वहाँ वहाँ तो आपको दिख रहा है ये वस्कुलर टिश्यू फॉर्म हुआ है, और बीच बीच में आप देख रहे हो ये, ये जो है, ये जो ब्लू कलर का पोर्शन है, this is parenchymatous medullary rays. तो कहने का मतलब ये है कि इंटरफेसिकुलर जो पार्ट था, जैसे जो वस्कुलर बंडल के बीच में जो कैम्बियम होती है that is known as fascicular cambium, और दो वस्कुलर बंडल के बीच की जो जगह है जहाँ पैरेन्काइमेटस टिश्यू मिलता है वहाँ पर जो कैम्बियम डेवलप होती है that is interfascicular cambium. तो फेसिकुलर और इंटरफेसिकुलर कैम्बियम मिला के एक रिंग बनाते हैं और वह रिंग नॉर्मल वे में सेकेंडरी जाइलम अंदर काटती है, सेकेंडरी फ्लोएम बाहर काटती है। लेकिन इसके अंदर इस केस में आप देख रहे हैं कि इंटरफेसिकुलर कैम्बियम जहाँ बना है वहाँ पर भी आपको यहाँ पर पैरेन्काइमस, पैरेन्काइमेटस टिश्यूज़ दिखाई दे रहे हैं जो कि मेडुलरी रेज फॉर्म कर रहे हैं। तो यह भी एक एबनॉर्मल एक्टिविटी है जो कि आपको एरिस्टोलोकिया स्टेम के अंदर दिखाई दे रही है।
ऐसे ही और कई एग्जाम्पल्स हैं, जैसे formation of ridges and grooves की रिजेस और ग्रूव से मतलब है आपको बताया था कि जहाँ वेवी सी आउटलाइन, इस तरीके से आउटलाइन अगर हो जाए, this is ridges and groove. तो अगर ऐसी आउटलाइन है तो इसमें ये रिज हो जाएगा और ये ग्रूव हो जाएगा आपका। तो जैसे कि बोहिनिया रुबिजिनोसा एक स्पीसीज है, इसके अंदर कैम्बियम जो है कुछ पॉइंट्स पे ज़्यादा एक्टिव होती है और कुछ पॉइंट्स पे कम एक्टिव होती है, और इसी से due to which ridged vascular cylinder is formed giving ridged appearance. उससे ही जो वस्कुलर बंडल्स हैं वो रिज्ड रिजेस और फरोज बनाते हैं, रिज्ड स्ट्रक्चर फॉर्म करते हैं, जैसा कि देख सकते हैं। तो इस तरीके से आपने देखा कि पहला तो फर्स्ट पॉइंट हमने पढ़ा था कि पोजीशन ही एबनॉर्मल हो कैम्बियम की, जैसे कि सरजानिया में हमने देखा पोजीशन एबनॉर्मल से मतलब है कि अनयूजुअल पोजीशन क्या है। यूजुअल पोजीशन तो क्या है कि कैम्बियम की एक पूरी रिंग बननी चाहिए, लेकिन अनयूजुअल पोजीशन क्या हो गई वहाँ पर कि कैम्बियम स्ट्रिप्स में अलग अलग बंडल्स में स्ट्रिप की तरह ही रही और हर एक स्ट्रिप ने अपनी एक रिंग बना ली, और हर एक स्ट्रिप ने क्योंकि अपनी एक रिंग बना ली तो वहाँ पर अपने ही उसके खुद का ही सेकेंडरी जाइलम बना, सेकेंडरी फ्लोएम बना। बाद में ओल्डर स्टेम में उसने पेरिडर्म भी अपनी अपनी बना ली। तो आपको सेकेंडरी ग्रोथ होने के बाद पे भी पूरे प्लांट में एक रिंग स्ट्रक्चर ना दिखाई दे के हर एक वस्कुलर बंडल अलग अलग दिखाई देता है। लेकिन ये तो हो गया unusual positioning of vascular cambium. दूसरा पॉइंट हमने यहाँ पर देखा था unusual activity, unusual activity of vascular cambium की पोजीशन तो उसकी ठीक है, वस्कुलर कैम्बियम के बीच में होना चाहिए और रिंग उसको इंटरफेसिकुलर और फेसिकुलर कैम्बियम को रिंग बनानी चाहिए, वो सब तो ठीक है, लेकिन उसकी एक्टिविटी अगर समान नहीं होती, कहीं पर वो ज़्यादा सेल काटती है या कहीं पर जाइलम बनाती है और कहीं पर फ्लोएम बनाती है, तो अगर इस तरीके की एक्टिविटी करती है तो अपना अपने आप ही एबनॉर्मलिटी आ जाएगी। जैसे कि कुकरबिटा स्टेम का हमने यहाँ पर एग्जाम्पल लिया, तो कुकरबिटा स्टेम के अंदर हमने देखा कि पांच बड़े बंडल हैं और पांच छोटे बंडल हैं और बाइकोलेटरल टाइप ऑफ बंडल यहाँ पर देखे जाते हैं। तो यहाँ पर जो कैम्बियम रिंग फॉर्म होती है वो सिर्फ बाहर के स्मॉलर बंडल्स में फॉर्म होती है। दूसरा, बनने के बाद भी सिर्फ सेकेंडरी जाइलम जो है वह वस्कुलर पार्ट में ही बनता है। मतलब कहने का तात्पर्य कि अंदर वस्कुलर पार्ट में बनता है, फ्लोएम और फ्लोएम बाहर की तरफ बनता है, लेकिन बीच में कहीं कोई एक्टिविटी और नहीं हो रही है कैम्बियम की। उसी प्रकार से एरिस्टोलोकिया का एग्जाम्पल हमने देखा, जिसमें आपको बताया गया कि एरिस्टोलोकिया में भी क्या हो रहा है कि रिंग तो फॉर्म हो रही है, फैसिकुलर इंटरफेसिकुलर कैम्बियम की रिंग फॉर्म हो रही है, लेकिन सिर्फ फैसिकुलर कैम्बियम जहाँ पर कि वस्कुलर बंडल पाया जाता है, सिर्फ वहीं पर सेकेंडरी ग्रोथ से सेकेंडरी जाइलम फॉर्म हो रहा है, जबकि फैसिकुलर इंटरफेसिकुलर कैम्बियम वाली जो जगह है उसमें पैरेन्काइमा ही फॉर्म हो रहा है, जो कि वाइड बहुत चौड़ी चौड़ी मेडुलरी रेस फॉर्म कर रहा है। लास्ट पॉइंट में हमने इसमें देखा formation of ridges and grooves, कि जैसे हमने बोहिनिया का यहाँ पर एग्जाम्पल लिया, तो बोहिनिया में यहाँ पर कहीं पर तो कैम्बियम बहुत ज़्यादा एक्टिव है और कहीं पर वह कम एक्टिव है, तो ज़्यादा एक्टिव और कम एक्टिव होने से रिजेस और ग्रूव्स जो है वह फॉर्म हो जाते हैं। तो ये बेसिकली ये जितने भी एग्जाम्पल मैंने यहाँ पर सेकंड पॉइंट में आपको बताए, उन एग्जाम्पल्स में सिर्फ एक्टिविटी का फ़र्क है, रिंग तो फॉर्म हो रही है लेकिन एक्टिविटी कहीं ज़्यादा और कहीं कम हो रही है। ये जो टॉपिक है ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें ज़रूर प्रश्न आता है एग्ज़ाम में, तो इसलिए आप इसको बहुत ध्यान से पढ़िएगा, ध्यान से ही इसको वीडियोस देख के समझिएगा। अब आते हैं हम इसके अलावा, ये हमने छः पॉइंट इसमें देखे अनयूजुअल एक्टिविटी के। इसके अलावा और भी कई जगह पे ऐसा होता है, जैसे कि बिग्नोनिया एक स्टेम है। बिग्नोनिया के अंदर हम देखते हैं फॉर्मेशन ऑफ फ्लोएम वेजेस। आपको पहले मैं चित्र दिखा देती हूँ एक बार। ये बिग्नोनिया का डायग्राम है, आप इसमें देखिए, आपको ये जो लाइनिंग वाला पार्ट है this is secondary xylem, ठीक है, और ये जो पिंक वाला पार्ट है this is secondary phloem. अब अगर आप इसमें देखेंगे तो आपको ऐसा प्रतीत होगा कि चार तरफ जो है पिंक वाला पार्ट ज़्यादा है। देखिए ये एक, ये दो, ये तीन और ये चार, ये जो चार पार्ट है इनके अंदर पिंक वाला पार्ट ज़्यादा है, इसका मतलब यहाँ पर जाइलम ज़्यादा है। क्योंकि जाइलम सॉरी फ्लोएम ज़्यादा है, फ्लोएम ज़्यादा है तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जाइलम जो है यहाँ पर धंसा हुआ है, थोड़ा अंदर की तरफ है। तो ये फ्लोएम जो है एक्चुअली ये जाइलम के अंदर घुस गया है, ये चीज़ हमें देखनी है। तो यहाँ पर डायग्राम आप देखिए, अगर हम बाहर से देखते हैं मेन जो इसका एबनॉर्मेलिटी है वो यही है, जो कि अभी आपको मैं पढ़ाऊँगी अच्छे से। बाहर से अगर डायग्राम देखें, एपिडर्मिस है, फिर उसके बाद हाइपोडर्मिस जो है आपका, एपिडर्मिस के बाद आपको पैरेन्काइमेटस रीजन दिखाई दे रहा है, फिर आपको यहाँ पर स्क्लेरेन्काइमा पैचेस दिखाई दे रहे हैं, ये सारा कॉर्टेक्स रीजन है।
फिर आपका आ गया ये स्टार्च शीट। स्टार्च शीट से मतलब होता है एंडोडर्मिस आ गया ये आपका एक तरीके से एंडोडर्मिस आ गया। फिर अंदर आप देख रहे हैं सेकेंडरी फ्लोएम पिंक कलर का। फिर ये है आपका कैम्बियल स्ट्रिप्स, ये देखिए कैम्बियल स्ट्रिप्स भी यहाँ पर अंदर है, यहाँ पर बाहर है, ठीक है। इस तरीके से आपको कैम्बियल स्ट्रिप्स दिखाई दे रही है। ये आपका सेकेंडरी जाइलम आ गया और ये आपका पिथ पोर्शन है। तो इस तरीके से ये बिग्नोनिया का स्टेम है जहाँ पर आपको वेज्ड फ्लोएम पाया जा रहा है, मतलब चार जगह आप देख रहे हो, फोर कॉर्नर्स पे, या डायगनली आप मान सकते हो, डायगनल फॉर्म में आपको चार जगह पे वेज्ड कैम्बियम दिखा, वेज्ड फ्लोएम दिखाई दे रहा है। देखते हैं क्या होता है इसमें। In Bignonia at the time of secondary growth cambium ring is formed. Cambium ring जो है वो बनती है सेकेंडरी ग्रोथ के टाइम पे। यहाँ पर इज आना चाहिए था, गलती से ये ऑटो मिस्टेक है, कर लीजिएगा आप इसको ठीक। Is formed in the beginning ring behaves normally. शुरू के अंदर जो रिंग बनती है कैम्बियल रिंग वो नॉर्मली बिहेव करती है। नॉर्मली बिहेव करने से मतलब है अंदर की तरफ में सेकेंडरी जाइलम काटेगी और बाहर की तरफ में सेकेंडरी फ्लोएम काटेगी। अब सेकेंडरी जाइलम ज़्यादा बन रहा है और सेकेंडरी फ्लोएम कम बन रहा है, लेकिन कुछ टाइम बाद after some time cambium rings जो है, ये जो कैम्बियम रिंग बना था, it develops unidirectional area of active cambium at four diagonal points. लेकिन चार जगह जो है इसके एक्टिव यूनिडायरेक्शनल एरिया बन गया, मतलब एक ही तरफ ग्रोथ करने वाला एरिया इसमें फॉर्म हो गया। In this area cambium does little और no xylem but excessive amount of phloem. और इन चार एरियाज पे यूनिडायरेक्शनल ग्रोथ होने लगे। ये unidirectional area of active cambium से मतलब है कि इन चार जगह पे जाइलम बनने की बजाय सिर्फ फ्लोएम बनने लगा। जब जाइलम नहीं बना फ्लोएम बना तो क्या हुआ, at these points phloem intrude inwards, कि ऐसे लगने लगा कि फ्लोएम जो है जाइलम में धंस रहा है, forming four deep wedges supported by transverse strip of sclerotic cells. यहाँ पर दिखा नहीं रखा, ऐसे आप कई डायग्राम्स में देखेंगे यहाँ पर ऐसे स्ट्रिप्स भी दिखा रखी हैं। तो ये जो स्ट्रिप्स हैं these are sclerotic scleran sclereid cell से बनी हुई स्ट्रिप्स यहाँ पर आपको दिख जाती हैं। तो इस तरीके से इस डायग्राम में आप देखेंगे हुआ क्या कि शुरुआत में तो नॉर्मल कैम्बियम थी, जब बाहर की तरफ सेकेंडरी फ्लोएम बना और अंदर की तरफ सेकेंडरी जाइलम बना, लेकिन कुछ टाइम बाद वही फ्लोएम की, वही कैम्बियम की जो रिंग है उसने फ्लोएम तो ज़्यादा का, चार पोर्शंस में, ये जो चार पोर्शन आपको दिखाए, इन चार पोर्शंस में फ्लोएम काटना शुरू कर दिया काफ़ी सारा, लेकिन जाइलम नहीं बना। तो अगर ऐसी स्थिति होगी, मतलब सिर्फ इन पोर्शन में, जैसे यहाँ पर बना रही है वो फ्लोएम, लेकिन यहाँ पे जाइलम ही बना रही है, देखिए यहाँ पे जाइलम ही बना हुआ है, तो फ्लोएम इन चार पोर्शंस पे फ्लोएम ज़्यादा बना, तो क्या हुआ अल्टीमेटली फ्लोएम ऐसा लग रहा है कि फ्लोएम इस पोर्शन के अंदर धंस गया है जाइलम के अंदर। तो ये फोर वेज्ड स्ट्रक्चर आपको बिग्नोनिया में दिखाई देते हैं और बाद में फिर जाके नॉर्मल हो गई कैम्बियम। तो इस तरीके का स्ट्रक्चर अगर आपको दिखता है तो आप समझ जाइए दिस इज़ बिग्नोनिया स्टेम। और ये बहुत इंपॉर्टेंट हैं ये सारे स्टेम्स, क्योंकि ये कई बार <clears throat> आपको प्रश्न ज़रूर आता है इस यूनिट के अंदर, Anomalous Secondary growth में से प्रश्न ज़रूर आता है। तो इसमें अलग-अलग टाइप्स हम और पढ़ेंगे। हमने आपको पाँच, पाँच छः प्रकार आपको बताए हैं, जिसमें से दो प्रकार आज हमने पढ़ लिए कि एक तो अनयूजुअल पोजीशनिंग से होना चाहिए ये cambium activity, unusual position of cambium ring, या फिर unusual activity of cambium ring, या तो वस्कुलर कैम्बियम जो बन रहा है वो उस, वो उसकी पोजीशन ही अलग हो, या उसकी पोजीशन तो सेम हो लेकिन उसकी एक्टिविटी अलग हो। तो बिग्नोनिया का स्टेम में हमने देखा एक्टिविटी अलग हो गई, जाइलम उसको अंदर बनाना चाहिए था लेकिन जाइलम ना बना के वो बहुत सारा फ्लोएम बना रही है इसी इन चार पॉइंट्स पे, जिससे कि ये वेज्ड स्ट्रक्चर क्रिएट हो रहा है। Thank you so much. आशा करती हूँ आपको समझ में आया होगा। नहीं समझ में आता है तो आप प्लीज़ पूछिए इसको, और इसको किताब से बहुत अच्छे से पढ़िए, समझिए, क्योंकि ये इम्पॉर्टेंट टॉपिक है और एग्ज़ाम में ज़रूर से आता है। छोटे प्रश्न के हिसाब से भी आ सकता है। आपको सिर्फ उदाहरण लिखना हो कि आप बताइए अनयूजुअल एक्टिविटी कहाँ देखी गई है, या अनयूजुअल एक्टिविटी में या कुकुरबिटा स्टेम में कहाँ पर ग्रोथ होती है, या medullary rays, wide medullary rays किस में पाई जाती है। बिग्नोनिया में जो वेज स्ट्रक्चर है उसके लिए पूछा जा सकता है कि वो को-, कौन से प्लांट में वेज फ्लोएम जो है वो ऐसा लगता है कि इंट्रूड अंदर धंसे जा रहा है, या बड़ा प्रश्न जो है वह भी आ सकता है, या शॉर्ट नोट आ सकता है आपको किस पे, Anomalous Secondary growth में कौन-कौन से कारण हैं जिसके कारण होता है, उदाहरण समेत समझाइए। तो कई प्रकार के प्रश्न इसमें बनते हैं। वो सारे प्रश्नों को देखते हुए, ध्यान में देखते हुए आपको इसको पढ़ना है। और आगे मैं आपको इसमें और किस प्रकार से <clears throat> अनयूजुअल ग्रोथ हो सकती है या Anomalous Secondary growth होती है, नेक्स्ट वीडियो में हम उन सबको भी यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए थैंक यू सो मच।